Good morning students, environmental studies की क्लास में आपका स्वागत है। फर्स्ट क्लास, चलिए अपन बुक ओपन कर लेते हैं अपनी। Our body हमारा चैप्टर कंप्लीट हो गया था फर्स्ट, ये सारा हम कर चुके हैं। क्वेश्चन आंसर्स भी आपके कंप्लीट हो गए थे, आपने होमवर्क कर लिया होगा, ठीक है, I hope कि कर लिया हो। और जो वर्ड मीनिंग्स है ना, ये देखिए वर्ड मीनिंग्स जितने भी हैं मैंने आपको अर्थ बताया है, साथ के साथ इसका मीनिंग्स बताए हैं, है ना। और ये आपको क्या करना है कि ये जो है ना, आपको जो भी टफ लग रहे हों आप अपनी नोटबुक में उतारेंगे, ठीक है। जो भी आपको टफ लग रहे हो नोटबुक में उतारेंगे। और साथ के साथ मैं वर्ड मीनिंग्स का अर्थ करवाती जा रही हूँ, तो उसको आपको कम्प्लीटली याद रखना है, ठीक है ना। ये आपका टास्क है। आप क्या करेंगे, ये सारे वर्ड मीनिंग्स है ना, जो, जो भी आपको टफ लगते हैं, इनको आप नोटबुक में नोट करेंगे। और नोट करने के बाद जो मैं इसका मीनिंग बताती हूँ उसको याद करने के बाद उसको लिखना है। इससे क्या होगा बच्चों, आपको याद भी हो जाएगा और आपके नोटबुक में नोट भी हो जाएगा। और ये जो क्वेश्चन आंसर्स थे ना, ये अपन कर चुके हैं और इसको भी आप कंप्लीट कर लीजिएगा। I hope कि आपने कर ही लिया होगा, ठीक है। और मीनिंग्स याद करने के बाद अपने से बड़ों को उन्हें सुनाइएगा। और नोटबुक में कर, नोटबुक में अगर आपने किया हुआ है तो आप मुझे कैप्चर करके भेज सकते हैं। मेरे इसी नंबर पर मैं आपका होमवर्क चेक कर लूँगी। Our sense organs यानी कि हमारी इंद्रियां। ऑर्गन्स मीन्स अंग। सेंस का मतलब होता है अनुभूति करना, यानी कि आप किसी चीज़ को अनुभूत करते हैं, अनुभव करते हैं, वो अंग जो हमें आ, सेंस दिलाते हैं, यानी कि हमें जानने में आ, योगदान करते हैं, जिन्हें हम अपनी इंद्रियां बोलते हैं। सेंस ऑर्गन्स का मतलब अपनी ज्ञान इंद्रियां, जिससे हम किसी भी चीज़ का पता लगाते हैं। जैसे कि नोज से हम क्या करते हैं, स्मेल करते हैं, सूंघते हैं। तो नोज, एन ओ, यहाँ पर क्या आएगा बेटा, ओ, बीच में जो दे रखा है ना, ये ओ आएगा, एन ओ एस ई। आपने पिछले वाले उसमें किया था। ये ईयर है, ईयर, ई ए आर, यहाँ पर ए आएगा, ठीक है।
ईयर से हम क्या करते हैं? हियर करते हैं, सुनते हैं। हियर को क्या बोलते हैं? H E A R, hear. Hear means सुनना, ठीक है। Tongue, T O N G U E, tongue. Tongue means जीभ, ठीक है। टी ओ एन, यहाँ एन आएगा, G U E, tongue means जीभ। तो और ये क्या है? ये है स्किन। ये एक हैंड को दूसरे हैंड से पकड़ रखा है, मीन्स उसकी स्किन को पकड़ के दिखा रहे हैं। ये स्किन है, S K I N, skin. Skin means होती है खाल या त्वचा, ठीक है। Eye, E Y E eye, eye means आँख, ये आई है ना ऐसे। वी हैव, हमारे होते हैं फाइव सेंस ऑर्गन, पांच ज्ञान इंद्रियां, है ना। यानी we have five sense organ, हमारी पांच सेंस मीन्स ज्ञान, ऑर्गन मीन्स अंग या इंद्रियां। तो हमारे फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं, पांच ज्ञान इंद्रियां होती हैं। तो फाइव सेंस ऑर्गन्स कौन से होते हैं? दीज आर, ये हैं आईज आंख है, ईयर्स कान है, नोज नाक है, टंग जीभ है, है ना, एंड स्किन और त्वचा यानी कि खाल है, हमारी स्किन है। आवर सेंस ऑर्गन्स, जो हमारे सेंस ऑर्गन्स होते हैं यानी कि हमारी ज्ञान इंद्रियां होती हैं, हेल्प अस, वो हेल्प करती हैं, मदद करती हैं अस हमारी, टू नो जानने में, द थिंग्स चीज़ों को, अराउंड अस हमारे चारों तरफ। तो हमारे अराउंड मीन्स चारों तरफ, है ना, थिंग्स को नो मीन्स जानने के लिए हेल्प कौन करती हैं, कौन करते हैं? सेंस ऑर्गन, यानी हमारे चारों तरफ यानी जो चीज़ें हैं उनको हमारे सेंस ऑर्गन्स जानते हैं। यानी मानिए कि कोई फ्लावर है हमारे आसपास उग रहा है, है ना, तो हम स्मेल के जरिए नोज से स्मेल करेंगे, उसको सूंघेंगे, तब हमको मालूम चलेगा इस सेंस ऑर्गन से, इस ज्ञान इंद्री से, यानी कि नोज से। फिलहाल हम नोज की बात कर रहे हैं, तो नोज से हमें मालूम चलेगा कि हाँ आसपास कोई फ्लावर तो है, है ना।
तो इस तरीके से। और जैसे मानो कहीं म्यूज़िक चल रहा है तो आपके कानों में आप सुन पाते हैं। मोबाइल में सुनते हैं तो लीड लगाकर सुनते हैं और बिना लीड के भी आप हम जो भी कुछ कह रहे हैं आप सुन पा रहे हैं ना, तो आपका सेंस ऑर्गन काम कर रहा है। इस दौरान कौन सा सेंस ऑर्गन काम कर रहा है? आपके ईयर्स काम कर रहे हैं। तो ये भी एक सेंस ऑर्गन्स है। इससे आपको पता चल रहा है कि आपके अराउंड में यानी आपके चारों तरफ क्या हो रहा है, है ना। और आप देख पा रहे हैं, अपनी आईज से देख पा रहे हैं इन सारी चीज़ों को। जैसे ये बच्चा एलिफेंट को टेलीविज़न पे देख रहा है तो अपनी आईज से देख रहा है, ये इसका सेंस ऑर्गन है, है ना, इससे ये देख पा रहा है, है ना। तो आप किससे देख पा रहे हैं? आप भी अपनी आईज से देख पा रहे हैं, ये सारी वीडियो आप देख रहे हैं, है ना। कौन सा सेंस ऑर्गन काम कर रहा है आपका? आईज काम कर रही है इस टाइम, है ना। उससे आप अपने अराउंड में, अपने चारों तरफ, है ना, जो भी थिंग हो रही है, जो भी चीज़ हो रही है, उसको आप नो करते हैं, उनको आप जानते हैं, है ना। तो we have, हमारे पास होती हैं टू आईज, दो आंखें। We means हम या हमारे, तो वैसे तो हम होता है, लेकिन we have यानी हमारे पास होती हैं। क्या होती हैं? टू आईज, तो यानी हमारे दो आंखें हैं, है ना। We see with them, we see हम देखते हैं, विद देम उनसे, देम मीन्स उनसे, है ना, विद देम उनसे। तो वी हैव टू ईयर्स, हमारे पास टू ईयर्स होते हैं, दो कान होते हैं। We hear with them, हम उनसे हियर करते हैं, सुनते हैं, है ना। We have one nose, हमारी एक नोज होती है। We smell, हम स्मेल करते हैं, सूंघते हैं, विद it, इससे, है ना, हम इससे स्मेल करते हैं, सूंघते हैं। नोज से क्या करते हैं? स्मेल करते हैं। और ईयर से क्या करते हैं? हियर करते हैं, सुनते हैं। आई से क्या करते हैं? सी करते हैं, देखते हैं, है ना। तो ये है। और वी हैव वन टंग, हमारे एक जीभ है, ये है ना। We taste with it, we taste, हम स्वाद लेते हैं, विद it, इससे। ये देखिए टेस्ट ले रहा है ना टंग से, आइसक्रीम खा रहा है, है ना, या बिस्किट खा रहा है, जो भी खा रहा है, कुछ ना कुछ टेस्ट कर रहा है। लेकिन इस सीज़न में आइसक्रीम आपको बिल्कुल नहीं खानी है, है ना।
ठीक है बेटा। और ये जो है, ये देखिए, our whole body, जो हमारी वोल मीन्स सारी, बॉडी मीन्स शरीर, हमारा जो सारा शरीर है is covered, वो ढका हुआ है विद स्किन, त्वचा से यानी खाल से। जो भी हमारी बॉडी है वो स्किन से कवर है ना, मतलब खाल से ढकी हुई है, है ना, कवर्ड है, ढकी हुई है। We feel, हम फील करते हैं, महसूस करते हैं थिंग्स, चीज़ों को, विद it, इससे, इससे हम थिंग्स को फील करते हैं, महसूस करते हैं। अब ये गरम-गरम चीज़ है, है ना, वेसल कोई भगोना है, बर्तन है, ये फ्लेम पर रखा हुआ है, आँच पे रखा हुआ है, ये बच्चा इसे टच कर रहा है, इसको जलन हुई, इसको ये जल गया, है ना, तो ये स्किन से इसको टच हुआ कि ये तो गर्म है, ये जल गया। तो स्किन से हमें मालूम चलता है, फील होता है चीज़ के बारे में। अगर हम पानी में यानी वाटर में अपनी फिंगर डालेंगे या अपने हाथ पे पानी डालेंगे या मुंह पे डालेंगे तो हमको फील होता है ना, वो ठंडा है या गर्म है, है ना, होता है ना, वो स्किन की वजह से होता है, स्किन की वजह से होता है। तो स्किन जो है वो भी एक सेंस ऑर्गन है, वो हमें फील करवाने में मदद करता है। तो आज आपको ये सारे जो वर्ड मीनिंग्स हैं, है ना, इसको आपको कंप्लीट करना है। और कंप्लीट करने के बाद क्या करना है, इनको आपको लिखना है। जो भी आपके कठिन वर्ड मीनिंग्स हैं आपके, आपको इनको लिखना है। वीडियो बार-बार सुननी है जिससे आपको वर्ड मीनिंग अच्छे से याद हो जाए, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं आपसे, और ये सारे वर्ड मीनिंग्स आपको याद करने हैं और लिखने भी हैं, सेंस ऑर्गन्स, है ना, और जो भी आपको कठिन लगता है इसमें मैंने सब चीज़ों के अर्थ बताए हैं, ठीक है। फिर आपसे मिलते हैं। आज का टास्क आपको कंप्लीट करना है। ओके।